अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, क्या हाल चाल है? अच्छा जी, इस वीडियो का जो हमारा पर्पज़ है वो ये है कि मैं आप लोगों को Bank Reconciliation statement के टॉपिक का इंट्रोडक्शन दे दूं कि Bank Reconciliation statement के टॉपिक पे हम क्या पढ़ेंगे। जनाब, Bank Reconciliation statement का जो टॉपिक है वो आपके बिज़नेस के बैंक अकाउंट से पर्टेन करता है। आप कभी भी जब कोई बिज़नेस कंडक्ट करते हो तो उस बिज़नेस को कंडक्ट करने के लिए आप एक bank account at least operate ज़रूर करते हो। उस बैंक अकाउंट से आप मुख्तलिफ़ पेमेंट्स करते हो, मुख्तलिफ़ जगह से पैसे रिसीव करते हो और ये एक बिज़नेस की बहुत ही कॉमन ज़रूरत होती है। अब ये बैंक अकाउंट जो है ये मेंटेन कर रहा होता है बैंक, और आप एक बिज़नेस में अपने पास भी उसकी accounting कर रहे होते हो। यानी कि जब आप पैसा बैंक में डिपॉजिट करते हो तो ज़ाहिर है आप तो अपने पास रिकॉर्ड करते ही हो, बट साथ में बैंक को भी ये चीज़ अपने पास रिकॉर्ड करनी पड़ती है, क्योंकि कल अगर आप बैंक जाओ और बैंक से पूछो कि जनाब मेरे कितने पैसे आपके पास पड़े हुए हैं, तो बैंक को वो नॉलेज होनी चाहिए। अब यहाँ पर आ, होता कुछ इस तरह से है कि अमूमन अनलेस के बैंक ओवरड्राफ्ट है, जनरली जो आपका बैंक अकाउंट है वो आपके लिए एक एसेट होता है, because आपके पैसे बैंक में पड़े हुए होते हैं और आप उससे बेनिफिट ले सकते हो। आप जब चाहो आप उन पैसों को विड्रॉ कर सकते हो, इस्तेमाल कर सकते हो, मुख्तलिफ़ तरह की पेमेंट्स कर सकते हो। तो आपके लिए बैंक अकाउंट का जो बैलेंस होता है वो एक एसेट होता है, और एसेट होने की वजह से उसकी एक डेबिट नेचर होती है, उसका ब्रॉड डाउन डेबिट होता है, और जब वो बैंक अकाउंट का बैलेंस इंक्रीज़ होता है तो वो डेबिट होता है, और जब वो डिक्रीज़ होता है तो वो क्रेडिट होता है। आप उसको as a asset account treat करते हो, यानी कि लेट से अगर आप accounting कर रहे हो और आपके पास बैंक अकाउंट में पाँच लाख रुपए at the start of the year पड़े हुए हैं, तो आपका जो बैंक अकाउंट का बैलेंस ब्रॉट डाउन होगा या ओपनिंग बैलेंस होगा वो पाँच लाख रुपए होगा। ये आप अपने एंगल से सोच रहे होते हो, बिकॉज आपके लिए आपके पैसे बैंक में पड़े हुए हैं जो आप कभी भी इस्तेमाल कर सकते हो और वो आपके पैसे हैं। अब ज़रा हम बैंक के एंगल से सोचते हैं। देखिए, बैंक के लिए जो बैंक का बैलेंस होता है, जो आपने पाँच लाख रुपए बैंक में रखे हुए हैं, वो बैंक के अपने नहीं होते हैं, बल्कि बैंक के लिए वो एक लायबिलिटी होती है, because bank is liable to pay you the amount any time. जब आप जाओगे बैंक, बैंक को बोलोगे कि जनाब मुझे मेरे पैसे चाहिए, तो बैंक जो है उसके ऊपर ये ऑब्लिगेशन है, उसका ये फ़र्ज़ बनता है कि वो पैसे आपको प्रोवाइड करे। बैंक के पास जो आपके पाँच लाख रुपए पड़े हुए हैं वो बैंक के लिए एक लायबिलिटी है, वो किसी और के पैसे हैं, वो बैंक के अपने पैसे नहीं हैं।
तो बैंक अपने एंगल से अपनी accounting करता है, बैंक अपने एंगल से आपके बैंक अकाउंट की accounting अपने पास करता है और आप अपने एंगल से, अपनी तरफ से, अपनी सोच से और उसको एसेट कंसिडर करते हुए अपनी accounting करते हो। इसीलिए अगर आपके पास कभी भी बैंक का कोई ओपनिंग बैलेंस होगा तो बैलेंस ब्रॉट डाउन लेट से पाँच लाख रुपए होगा तो वो डेबिट साइड पर नज़र आ रहा होगा। अच्छा, बैंक आपकी accounting करने के लिए बैंक स्टेटमेंट बनाता है। बैंक स्टेटमेंट पर तीन कॉलम्स होते हैं जनरली, डिस्क्रिप्शन और डेट के अलावा डेबिट, क्रेडिट और बैलेंस का कॉलम होता है। अगर आपके पाँच लाख रुपए बैंक में पड़े हुए हैं तो बैलेंस के कॉलम में पाँच लाख रुपए सी आर यानी कि पाँच लाख रुपए क्रेडिट लिखा हुआ नज़र आ रहा होगा। उसकी रीज़न ये होगी कि बैंक ये कह रहा होगा कि मिस्टर ए, मिस्टर बी या किसी और के पाँच लाख रुपए हमारे पास पड़े हुए हैं और हमारे लिए लाइबिलिटी है और लाइबिलिटी का नेचर एक क्रेडिट नेचर होता। तो कहने का मकसद ये है कि आप एसेट के तौर पर और बैंक उसको जनरली लाइबिलिटी के तौर पर accounting कर रहा होता है। इसके बाद दूसरी बात यह है कि कभी-कभार समटाइम्स ऐसा होता है कि आप अपने पास कुछ ट्रांजैक्शंस को जब रिकॉर्ड करते हो, वो ट्रांजैक्शंस उसी वक्त बैंक रिकॉर्ड नहीं कर रहा होता। आपने किसी को चेक दिया, आपने अपनी बुक्स में रिकॉर्ड कर लिया, लेकिन वो बंदा चेक लेकर बैंक ही नहीं गया, बैंक से पैसे ही नहीं निकले और इसीलिए वो बैंक रिकन्सी बैंक स्टेटमेंट पर बैंक स्टेटमेंट पर रिफ्लेक्ट ही नहीं हो रहा था। और कुछ ऐसी मिसालें हम आगे पढ़ेंगे कि जो बैंक स्टेटमेंट पर आ रही होती हैं, यानी कि बैंक ने आपके अकाउंट में एडजस्टमेंट्स करी हुई होती हैं, एडिशन सब्ट्रैक्शन करी हुई होती हैं, लेकिन वो आपने नहीं करी हुई होती। अब ये कौन सी मिसालें होती हैं, कौन सी एग्जाम्पल्स होती हैं, इसकी डिटेल में तो हम जाएंगे, लेकिन होता यह है कि आप और बैंक दोनों इन ट्रांजैक्शंस की वजह से दोनों के बैलेंसेस डिफरेंट हो सकते हैं। मिसाल के तौर पर ऐसा हो सकता है कि साल के एंड में आपके रिकॉर्ड्स ये बता रहे हों कि जनाब मेरे सात लाख रुपए बैंक में पड़े हुए हैं, और जब बैंक से पूछा जाए तो बैंक बोले नहीं नहीं, इनके तो साढ़े छः लाख रुपए हमारे पास पड़े हुए हैं, यानी कि दोनों के बैलेंसेस में पचास हज़ार रुपये का डिफरेंस आ रहा है। मैं ये कह रहा हूँ कि मेरे बैंक में सात लाख रुपए पड़े हुए हैं और बैंक ये कह रहा है कि नहीं, इस बंदे के तो हमारे पास साढ़े छः लाख रुपए पड़े हुए हैं, यानी कि जो बैंक अकाउंट का बैलेंस, जो बैंक अकाउंट मैं बना रहा हूँ उसका क्लोजिंग बैलेंस और जो बैंक स्टेटमेंट पर क्लोजिंग बैलेंस शो हो रहा है वो दोनों एक दूसरे से मैच ना करें, इसकी बड़ी ही ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ होती हैं। यही बात या ये बैलेंस का डिफरेंट लोगों को एक्सप्लेन करने के लिए हम Bank Reconciliation statement नाम का एक डॉक्यूमेंट बनाते हैं और उसमें हम ये लोगों को बताते हैं कि देखो हम जो सात लाख बोल रहे हैं वो भी सही है और जो बैंक साढ़े छः लाख रुपए बोल रहा है वो अमाउंट भी सही है, अलबत्ता इन दोनों के बीच में जो फ़र्क या जो डिफरेंस आ रहा है वो क्यों आ रहा है और वो जो डिफरेंस आ रहा है वो किन बुनियाद या किन वजूहात की बेसिस पर आ रहा है, उसकी एक्सप्लेनेशन दी जाती है।
तो यहाँ पर हमने Bank Reconciliation statement का एक बेसिक ओवरव्यू लिया कि जनाब एक बैंक अकाउंट मैं ख़ुद अपने बिज़नेस के लिए बनाता हूँ और एक बैंक बैंक अकाउंट मेरा मेरा बैंक बना रहा होता है और वो एक बैंक स्टेटमेंट में मुझे रेगुलरली मुझे बैंक स्टेटमेंट इशू करता है, जिसमें वो बताता है कि मेरे अकाउंट में कितने पैसे हैं, कितने डेबिट्स हुए हैं, यानी कि एडिशंस हुई हैं या सब्ट्रैक्शंस हुई हैं सॉरी, और कितनी एडिशंस हुई हैं, यानी कि कितने पैसे क्रेडिट में, और ये दोनों कभी कभी बैलेंस नहीं करते। अगले लेसन में हम इसकी कुछ डिटेल्स पर जाते हैं और एग्जाम्पल्स देखते हैं कि क्यों दोनों बैलेंसेस डिफरेंट हो सकते हैं और कौन सी ऐसी चीज़ें हो सकती हैं जो मैं रिकॉर्ड करूं, बैंक रिकॉर्ड ना करे, और कौन सी ऐसी चीज़ें हो सकती हैं जो बैंक ने रिकॉर्ड करी हुई हो और मैंने रिकॉर्ड ना करी हुई हो, और कैसे इन दोनों को हम टैली करेंगे, मैच करेंगे या इस प्रॉब्लम को, इस मिस्ट्री को कैसे सॉल्व करेंगे।